हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे dream11 super smash T twenty जो खेला जाएगा ctb vs ov के बीच। ctb vs ov के मैच जो खेला जाएगा वो मैच नंबर पाँचवा खेला जाएगा। इससे पहले चार मुकाबले खेल चुका है। दोनों आपस में हेड टू हेड मुकाबले कितने खेले हैं, ये कब खेला जाएगा, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, कौन सा बैट्समैन है जो पिच पर अच्छे प्रदर्शन करता है, कौन सा बॉलर है जो फ्लॉप्स होता है, और कौन सा बैट्समैन पहले बैटिंग करेगा तो कितने एवरेज बन सकता है, पहले कौन बॉलिंग करेगा तो कितने एवरेज बन सकते हैं, हाई सिलेक्शन वाले प्लेयर को अपनी टीम में रखना चाहिए या लो सिलेक्शन परसेंट वाले को, लो सिलेक्शन परसेंट वाले को रिकॉर्ड कैसा है, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। सबसे पहले देखिए विकेट कीपर सेक्शन में आ जाते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में तीन विकेट कीपर है, तीन में से दो का सिलेक्शन परसेंट लो है और तीसरा का सिलेक्शन परसेंट हाई है। लेकिन इनका रिसेंट के मैच के अनुसार देखिए एन लोथन सिलेक्शन परसेंट लो है, लेकिन रिसेंट के मैच काफ़ी ज़बरदस्त खेल रहा है। अगर ये खेलेगा तो अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा। मैं वेल्टन को सिलेक्शन परसेंट हाई है, लोग इसे अपनी टीम में रखेगा, लेकिन मैं इसे अपनी टीम में नहीं रखूँगा। एम चन जिनका सिलेक्शन परसेंट कम है, लेकिन यहाँ पर इकतीस पॉइंट दिया है, जिसके कारण इन दोनों विकेट कीपर से आप रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, क्योंकि दोनों विकेट कीपर खेलने का चांस है। लेकिन बैलेंस पिच है, दोनों में से एक लीजिएगा फिर भी ठीक है। इनका सिलेक्शन परसेंट हाई है और लोथन का सिलेक्शन परसेंट लो है, थोड़ा नीचे उतरता है, जिनके कारण सिलेक्शन परसेंट लो हो गया। अगर इसे दो चार दस बॉल खेलने का मौका मिल गया तो आपको अच्छे खासे प्रॉफिट कर सकता है। अब आइए बैट्समैन सेक्शन में। बैट्समैन सेक्शन में हाई एंड का सिलेक्शन परसेंट काफ़ी है, लेकिन अगले मैच में खास प्रदर्शन नहीं किया है। उससे पहले मैं पिच रिपोर्ट के बारे में बता देता हूं। पिच रिपोर्ट जो है ये बैलेंस पिच है, गुड फॉर पेसर है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ सैंतालीस बज सकता है। वेन्यू हेलियो ओवर चंद्र चंद में खेला जाएगा। और इसके बाद एन एस खेलेगा तो डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर रहेगा, लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं, अच्छे खासे प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। देखिए बैलेंस है तो आप भी बैलेंस टीम बनाना होगा, तभी जाकर आपको अच्छे खासे प्रॉफिट हो सकता है, अन्यथा अच्छे खासे प्रॉफिट नहीं हो पाएगा। लेकिन एक बात देखिए, बैटिंग सेक्शन में किसी को अच्छे रिकॉर्ड नहीं है। जे कर खेला है अगले मैच में, अच्छे खासे प्रदर्शन किया है, खास प्रदर्शन नहीं किया है। एल लेक्चर का अपने टीम में जरूर रखिएगा, रिकॉर्ड ठीक ठाक है। ये तीन विकेट कीपर से बैट्समैन में से ज़्यादा नहीं रखिएगा क्योंकि बैलेंस पिच है तो यहाँ पर विकेट गिरने का चांस हो सकता है। लेकिन ध्यान दीजिए, टॉस होने के बाद ये डिसाइड करना है कि टी ट्वेंटी है, कितने नंबर में बैटिंग करने आएगा। और लाइनअप में लाइनअप आने के बाद एक दो तीन चार पाँच नंबर में कौन बैटिंग करने आएगा। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः नंबर तक अपने टीम में रख सकते हैं क्योंकि इनका बैटिंग करने का चांस मिल सकता है, या तो इसे कभी कल बैटिंग करने का भी चांस नहीं मिलता है। अब देखिए डोमेस्टिक अगर खेलेगा तो इनका सिलेक्शन परसेंट लो है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। और यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए जिनका जे फिलिप्स ठीक ठाक प्रदर्शन है, ये दोनों डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर होगा, अगर खेलेगा तो अपनी टीम में इसे दोनों को जरूर रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए हाई सिलेक्शन परसेंट वाले प्लेयर कौन है, जिनका हाई सिलेक्शन परसेंट है डिप्रोस, इसका ये ध्यान दीजिए अगले मैच में प्रदर्शन करने के कारण इसका अच्छे प्रदर्शन रिकॉर्ड हो गया। एम को ठीक ठाक प्रदर्शन है, हर मैच में ठीक ठाक है, इसीलिए इसका सिलेक्शन परसेंट काफ़ी आया हुआ है। जियो परसेंट को रखिएगा, चार विकेट कीपर में से अभी मैं रख लेता हूँ और चार में तीन विकेट कीपर लिया हूँ। ओलंडर बैलेंस पिच है तो मैं बैलेंस पिच के हिसाब से बनाऊंगा। हैरनी खड़ी इस टीम का अगेंस्ट हर मैच में विकेट निकाल के जा रहा है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का संभावना है। एपरेशन खेलेगा तो अपनी टीम में जरूर रखिएगा। मैकर्न कभी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट देता है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं, अच्छे खासे प्रदर्शन करता है। बाकी बात भी लसन अच्छे खासे प्रदर्शन किया है और मैंने सात चार का कॉम्बिनेशन इसलिए बनाया है, स्ट्रॉन्ग टीम से वो है टीबीटी और ये है कमज़ोर। अब नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट करने के बाद देखिए अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन, अगर सेफ कैप्टन देना चाहते हैं तो इसे दीजिएगा, वाइस कैप्टन इसे दीजिएगा, रिकॉर्ड ठीक ठाक है। लेकिन आप ज़्यादा सेफ दीजिएगा तो आपको कोई चीज़ प्रॉफिट नहीं हो पाएगा। कुछ प्रॉफिट करना चाहते हैं तो वाइस कैप्टन के लिए हन्नी खेलेगा तो अपनी टीम में कीजिएगा और कैप्टन के रूप में जे डिप्रेशन को दीजिएगा, स्पिनर है, ये भी स्पिनर है, ये पेसर है, और उसे नहीं तो इसे दे सकते हैं क्योंकि फ़िलहाल के लिए दोनों का रिकॉर्ड ठीक ठाक है। और यहाँ पर जब मैं आपको डेमो के लिए टीम बना दिया हूँ, सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है, ध्यान से देखिए। मेरा टीम का परव्यू फिलहाल के लिए इस तरह से रहेगा। बाकी बात टॉस होने के बाद डिसाइड करना कि जिस टीम से मैंने क्रिएट किया है वो टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। पांच मुकाबले में से पाँचों में से चार मुकाबले जीत कर आया है, एक मुकाबले हार कर आया है। फिर भी मैं कैप्टन दिया हूँ कमज़ोर टीम से। अगर टॉस होने के बाद देखिए कैप्टन और वाइस कैप्टन स्टोन टीम का एल एच आर को भी दे सकते हैं, एल एच को दे सकते हैं। I hope ये वीडियो पसंद आए, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।